पुर्देश में इन दिनों पनावती पर चार्चा हो रही है पनावती आखिर क्या चीज है पनावती का मतलब क्या होता है अब पनावती सब्द निकला कहा से इस पनावती सब्द पर राजनीती हो रही है नेताओं के सभाओं में पनावती सब्द का प्रियोग हो रहा है और आम जनता भी वर्ल्ड कप के बाद पनावती सब्द को सोसल मीडिया में खूब उच्छाला अब कॉंग्रेस और भाजपा में पनावती सब्द को लेकर चबरदस्त टकर हो रही है जबकि मुझे जो याद है कि पनावती सब्द एक फिल्म थी जिसमें पड़ेस रावल जो फिल्म के किरदार निभा रहे थे वो भाजपा के सांसद हैं और उन्होंने अपने पतनी को पनावती सब्द कहा था और अन्हे कई फिल्म में पनावती सब्द का प्रयोग हुआ है और वी सुकप में भारत के हार के बाद पनावती सब्द का प्रयोग आम जनता ने करना शुरू किया और वह पनौती सब्द तेरते तेरते सोसल मीडिया में काफी ट्रेंड करने लगा और पनौती पर रहुल गांधी ने भी चर्चा कर दी नितीज कुमार के सभा में भी जनता पनौती सब्द का प्रियोग किया लेकिन नितीज कुमार ने अपने जुवान से पनौती सब्द का प्रियोग नहीं किया नितीज कुमार ने पूछा अवश्य की जनता क्या कर रही है तो पनौती सब्द का अर्थ क्या है पनौती आया कहां से तो मेरी जानकारी के मुताविक जो सुत्र के हवाले से जानकारी मिली है और जो सर्च के बाद आया है कि पनाउती सब्द का अर्थ होता है काम बिगारने वाला जो लोगों का धारना है लेकिन नेपाल में काठमांडू से 30 कुलिमीटर दूर पनाउती एक सहर का नाम है और वहाँ पनाउती एक सिव मंदिर का भी नाम है कहा जाता है कि पहारियों में बसा यह सहर है और मंदीर उस जगह का नाम पनाउती है तो इससे यह जाहिर होता है कि पनाउती सब्द हो नहो वहीं से तैरती हुई निकली हो या फिलमों में जो कलाकारों ने 25 सब्द का प्रयोग किया वहां से 25 सब्द तेरी हो तेरती जनता के बीच आई हो लेकिन जो भी हो 25 सब्द पर चर्चा है राहूल गांदीने कह दि तो राहूल गांदी को नोटीस कर दिया गया अब राउल गांदी के 35 सब्ध के पड़ियोक के बाद आम जो प्रवक्ता है BJP के वो भी हमला बढ़ हो गए मतलब पनाउती सब्ध कहीं ने कहीं मोदी जी पर पड़ियोक किया गिया ऐसा कहा जाता है लेकिन पनवती सब्द फिल्मों में कहा जाता है कोई बीवाद नहीं, पनवती सब्द एक जिले का नेपाल में नाम है कोई बीवाद नहीं, एक मंदिर का नाम है कोई बीवाद नहीं, तो पनवती सब्द का कहीं कोई जिक्र नहीं है, लेकिन पनवती पर चर्चा होती है, यह चर्चा बेबुनियाद और निर्थक है आपको वीडियो कैसा लगा लाइक करें और सब्सक्राइब करें धन्वाद